हाई मद्यप्रदेश में 15 साल से बीजेपी की सरकार है और दिल्ली में साड़े चार साल से नरेंद्र मोदीजी की सरकार है अब यहां यहां हजारों युवा दिखाई दे रहे हैं मैं आपसे चोटा सा सवाल पुछना चाहता हूँ प्रधान मंत्री जी ने आपको वायदा किया था कि हर साल वो दो करोड युवाओं को रोज़गार देंगे क्या नरेंद्र मोदी जी ने आपसे सच बोला था या जूट जहां भी देखो नाम क्या है आपका नाम क्या है नाम क्या है दिपक सिंग जी ये फोन गुमा के देखो इस पे मेड इन चाइना लिखका है मोदी जी ने आपसे कहा था कि चार साल पाफ साल के अंदर इस फोन के पीछे मेड इन इंडिया मेड इन मित्वपनेश लिखके दिखाएंगे मगर उन्होंने आप सबसे जूटा वाइदा किया आपको कहा रोजगार मिलेगा और सच्चाई पता लगी चार साल सारे चार साल पाफ कि नरेंद्र मोदी जी ने किसी भी युगा को हिंदुस्तान में रोजगार नहीं दिया आपका नाम क्या है नितिन आपने राफाईल हवाईजास का नाम सुना है नितिन राफाईल हवाईजास कहां बनता है फ्रांस में बनता है नितिन आपको मालूम है कि यूपिये सरकार ने राफाईल की कंपनी से एक हवाईजास 536 करोर रुपए में करीदने का सोदा किया था राफाइल हर्वाई जाज की कंपनी को कहा था कि अगर राफाइल हर्वाई जाज करीदा जाएगा तो HL बनाएगी और नितिन जैसे युवाओं को बेंगलार में बाकी प्रदेशों में रोजगार मिलेगा गवर्मन्ट कंपनी को कॉंट्रैक दिया था नितिन आपने हनी लंबानी का नाम सुना है नरेंद्र मोदी जी ने जिस जहाज को यूपीए ने 546 करोर के लिए खरीदा उस हवाई जहाज को नितिन नरेंद्र मोदी जी ने 1600 करोर रुपे में खरीदा है नितिन आप जानते हो कि नरेंद्र मोदी जी ने अने लंबानी के जेब में कितना पैसा डाला भाई और बैनों देश के चोकीदार ने अने लंबानी के जेब में एर फॉर्स का 30,000 करोर रुपे डाला एर फॉर्स का पैसा आपका पैसा नितिन का पैसा मत्यप्रदेश का पैसा युवाव को पैसा मैंने हमने जाके हमने जाके पार्लमन धाउस में नरेंदर मोदी जी से चार सवाल पूछे मोदी जी अनिल अंबानी ने पूरी जिंदगी हवाई जार्ज नहीं बनाया आप जानते हो नरेंदर मोदी जी अनिल अंबानी ने अपनी जिंदगी में हवाई जहाज नहीं बनाया HL ने MIG हवाई जहाज बनाया सुकोई हवाई जहाज बनाया Jaguar हवाई जहाज बनाया होक हवाई जहाज बनाया ALH हलिकाप्टर बनाया HL पे कोई करदा नहीं अनिल अंबानी 45,000 रुपे बैंक का पैसा लेकर बैठा हुआ है सरकारी कंपनी से नरेंद्र मोदी जी ने अपने मित्र को HL से छीन कर राफाईल हवाई जहाज का कॉंट्राट दिया हमने पारलिमंट हाउस में जैसे हम हाँ मिला रहा हूँ न अब से क्या नाम है तुम्हारा चंदरशेका जैसे मैं हाँ रहा हूँ न तुपसे वेसे ही मैंने नरेंद्र मोदी जी से हाँ मिला कि पूछा मोदी जी अनलंबानी को क्यूं दिया मोदी जी हL से क्यूं चीना मत्यख प्रदेश और बाखी प्रदेशों के हुमाउं से रोजगार क्यूं चीना पता है नरेंद्र मोधी जी ने क्या किया मैंने ऐसे आख में आख मिलाई नरेंद्र मोधी जी कभी यू करें कभी यू करें कभी उदर देखें कभी उदर देखें आख में आख नहीं मिला पाए पता है आख में आख कौन नहीं मिला पाता है जो चोरी करता है बाई और बहनों देश का चोकीदार देश का चोकीदार चोरी कर गयो देश के चोकीदार ने 30,000 करोर रुपे अनिनम्बानी के जेब में डाले आपको जूटे वाई दे देश के किसानों को जूटे वाई दे देश के चोटे दुकानदारों को जूटे वाए दे और अने लंबानी की जेव में 30,000 करोर रुपए नरेंद्र मोधी जी ने किया अब मैं आपको बताता हूँ सबसे पहले कॉंग्रेस पार्टी क्या काम करेगी जैसे ही हमारी सरकार आईगी मत्यप्रदेश के किसानों आप सुन लो आपका कर्जा माफ करके दिखाएंगे मोधी जी ने अने लंबानी का 45,000 करोर रुपए कर्जा माफ करने की कोशिश की विजय मालिया को 9,000 करोर रुपए देके बगा दिया यह देखो पुलि अच्छा भईया मेरे बाशन में सिंधिया जी एक लाइन डालना चाहते है सुनिए उनकी बात यार रिवा में ऐसी ही मनापुली चल रही है संबड़िया ग्रूप और भाजपा के उर्जा मंत्री के बीच में तो जैसे देखिए यह पुलिस वाले खड़े है पुलिस वाले खड़े है शिवराज जी अब मैं आपसे पूछने चाहता हूँ अब यह देखिए यह सब कड़े हुए है अब मान लीजे भईया आपका नाम क्या है दिनेश जी आप पुलिस में काम करते हो मैं आपको भसाना नहीं चाहता हूँ मगर मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूँ दिनेश जी अगर आपके पास अब आप पुलिस स्टेशन में हो और कोई चोर आपके पास आता है और कहता है भईया दिनेश जी मैं पुलिस स्टेशन से बाग के जाना चाह रहा हूँ अगर आपने उसको जाने दिया तो आपके साथ क्या होगा सदा होगी आपको जेल में डालेंगे तो दिनेजी मैं आप जा पूछना चाहता हूँ अगर हिंदुस्तान का फाइनांस मिनिस्टर विजे मालिया से 9000 क्रोन रुपे जिसने चोरी किये अगर हिंदुस्तान का फाइनांस मिनिस्टर विजे मालिया से मिलता है और विजे मालिया अरुन जेटली से कहता है कि मैं लंडन जा रहा हूँ और अगर अरुन जेटली कहता है हाँ जी जाईए तो अरुन जेटली के साथ क्या होना चाहिए दिनेज जी आप मुझे समझाईए आपको जेल में डालने के रहत्यार है मगर अरुन जेटली को क्यों जेल में डालने के रहत्यार नहीं है अरुन जेटली जी ने 9000 क्रोर रुपे के चोर को भागने दिया ना उन्होंने CBI को बताया ना उन्होंने Enforcement Director को बताया मालिया ने मुझे बताया कि मैं लंडन जा रहा हूँ हाँ मैंने उसको भागने दिया लानेत मोधी विजय मालिया निरव मोधी मेहूल चोक सी लाइन लगी हुई है भाई और बेनो चोकीदार चोर है चोकीदार चोर है यह है अंदुस्तान की सच्चाई भाई और बेनो मध्यप्रदेश में कॉंग्रेस की सरकार आएगी युवाओं को रोजगार देने का काम करेगी सिंदिया जी कमल ना जी पूरी जिंदगी लगा देंगे 24 गंटे युवाओं को रोजगार देने का काम करेंगी यह आप अपना फोन देखो देखिए मैं आपको आपने सरदार पटेल जी का नाम सुना है हिंदुस्तान के प्रदान मंत्री जी ने सरदार पटेल की मूर्ती गुजरात में बनाने का काम किया कहते हैं सरदार पटेल की सबसे बड़ी मूर्ती गुजरात में बनेगी पता है मूर्ती कहा बनी चाहिना चीन में बनी सरदार पटेल जी की मूर्ती इससे बड़ा अप्मान सरदार पटेल का किया जा सकता है क्या सरदार पटेल जी ने हिंदुस्तान को बनाने का काम किया और सरदार पटेल की मूर्ती पीछे लिखा हुआ है Made in China किसने बनाई नरेंद्र मोधी जी ने हम चाहते हैं कि आपके सेल फोन के पीछे आपके शर्ट के पीछे आपके जूते के नीचे Made in Madhya Pradesh लिखा जाए हम चाहते हैं Made in India लिखा जाए हम चाहते हैं Made by H.E.L. लिखा जाए छोटे दुकानदारों को Middle-size businessman को Small businessman को हम बैंक से लोन दिलवाना चाहते हैं हम entrepreneur's को छोटे छोटे जो business चलाते हैं युवाओं को बैंक का लोन देना चाहते हैं नरेंद्र मोधी जी सिरफ 15 लोगों को बैंक का लोन देते हैं 150,000 क्रोड रुपया 15 लोगों का बाफ किया है ये सच्चा ही हमारे देश की और इसको हम बदलना चाहते हैं हम चाहते हैं कि मद्यव प्रदेश के किसान को लगे युवाओं को लगे छोटे दुकांदार को लगे पुलिस वाले को लगे कि मद्यव प्रदेश में भी मेरी सरकार है मद्यव प्रदेश में मुझे भी पाइदा मिलता है ये फ़रक है हमें देखिए पुलिस वाले मुश्कुरा रहे है आप हमारी बात समझ रहे हो आपको दवारा जा रहा है मारा जा रहा है, पीटा जा रहा है बाई और बेहनों रात का समय है आप दूर दूर से आए आपने इपना प्यार दिखाया हमें इसके लिए दिल से बहुत बहुत धन्यवाद और पहले मैं आपसे माफी मंगना चाहता हूँ पहले गल्पी हो गई हम पहले निकल गई और आपको यह रुकना पड़ा आपको कश्ट हुआ इसके लिए दिल से बहुत बहुत से हम से ने जैज अदेश के खिअ Sherman au Sao यह को यह प। कि आंब तोर से को आम तोर से शिक्षा का सिस्टम लोगों को युवाओं को भड़ी में कोitionalव ज्राइट एफ चैनल जिनए दूराम जीने ने मद्यय प्रदेश के शिक्षा के सिस्टम को बेचने का काम किया पचास लोगों की हत्या हुई अच्छा भाई ओ बैनों आपने इटेंडरिंग सुना है इटेंडरिंग मतलब बरश्टा चार देखिए जिन्होंने हिंदुस्तान की वायू सेना से चोरी किया जिन्होंने राफाइल मामले में चोरी किया उन पर हम कारवाई करके दिखाएंगे मगर जिन्होंने वियापम में चोरी की जिन्होंने इटेंडरिंग में चोरी की उनको भी हम पकड़ के जेल में डालने वाले हैं अच्छा ये इस साइड देखिए ये देखिए किसे को चोड़ तो नहीं लगी भाईया नहीं लगी द्यान से द्यान से अब ये देखिए इस इमारत को देखिए ये भी है इटेंडरिंग का जादू इटेंडरिंग का जादू समदड़िया ग्रूप की सुंदर बिल्डिंग देखिए आपके सामने डायरेक्ट समदड़िया ग्रूप की बिल्डिंग इटेंडरिंग से की गई एक व्यक्ति को आपकी पूरी की पूरी जाएदाद भाईयो भेनो आप सब का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद अभी करेंगे अभी करेंगे आप सब को दिल से बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार जेहिद रहुल भाईया पिछले 15 सालों से मतपुनेश की जनता तरह हो अच्छी सवाट के लिए रहुल भाईया जिन्दावाद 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 बढ़ी है कि अllesव माते है मुहत जिन्दा जिन्दाव जिन्दावी कीण जिन्दान कि सॉru भाईया खालों ए्लों रहाद ग्लों चर ज्जल